आज के वीडियो में हम लोग Bihar police driver interview मौखिक परीक्षा जो कि 40 नंबर के पूछे जाते हैं, उस पे हम लोग डिस्कस करेंगे। तो इसमें हम लोग क्या डिस्कस करेंगे आज? इंजन और इंजन के पार्ट्स पुर्जे के बारे में। तो इसमें हम लोग करेंगे आज four stroke four stroke engine. तो सबसे पहले हम लोग ये जानेंगे कि 4 स्ट्रोक इंजन क्या है और 4 स्ट्रोक ही इंजन हम लोग क्यों पढ़ते हैं, 2 स्ट्रोक इंजन क्यों नहीं पढ़ते हैं। तो आज हम लोग डिटेल में चर्चा करेंगे 4 स्ट्रोक इंजन क्या है, 4 स्ट्रोक इंजन क्या है, 4 स्ट्रोक इंजन का क्या-क्या कंपोनेंट है, ये सब हम आ, आ, आज डिटेल में डिस्कस करेंगे। और ये भी जानेंगे सीसी क्या है, सीसी का फुल फॉर्म क्या है और सीसी कैसे निकालते हैं, ये सब हम इस वीडियो में देखेंगे। चलिए खुशी खुशी class स्टार्ट किया जाए। सबसे पहले 4 स्ट्रोक इंजन क्या है, तो आपके मन में आता होगा 4 स्ट्रोक यानी कि जिसमें 4 सिलेंडर लगा होगा वो 4 स्ट्रोक कहलाता है क्या? नहीं, 4 स्ट्रोक इंजन वो नहीं, नहीं होता है। 4 स्ट्रोक पर हम डिटेल में चर्चा करेंगे। उससे पहले आपको टाइप्स ऑफ इंजन जो पिछले वीडियो में, में भी हम बताए थे और इस वीडियो में भी हम बता देते हैं कि दो टाइप के इंजन होते हैं। एक होते हैं इंटरनल कंबर्सन इंजन, जिसको हिंदी में बोलते हैं अंतर्दहन इंजन, यानी कि दहन का प्रक्रिया इंजन के अंदर हो। और एक होता है बाहिर दहन इंजन, एक्सटर्नल कंबर्सन इंजन, जिसमें क्या होता है दहन का प्रक्रिया इंजन के बाहर होता है। और अभी जो पेट्रोल इंजन डीजल इंजन आता है उसमें क्या होता है, सिलेंडर के अंदर दहन का प्रक्रिया होता है ना, तो इसलिए इसको हम अंत अंतर्दहन इंजन यानी इंटरनल कंबर्सन इंजन बोलते हैं। और पहले के ज़माना में, अंग्रेज के ज़माना में जो इंजन था उसमें दहन का प्रक्रिया कहाँ होता था, ए, ए, सिलेंडर नहीं, उसमें एक फर्नेस चेम्बर रहता था, उसमें कोयला को जलाया जाता था और उसके बाद उसमें दहन का प्रक्रिया होता था, तो उसको हम लोग एक्सटर्नल कंबर्सन इंजन बोलते हैं। चलिए अपना टॉपिक में आते हैं। सबसे पहले 4 स्ट्रोक इंजन क्या है, और आपको बता दें कि फ्यूल के आधार पे हम लोग इंजन को तीन भाग में बांटते हैं। एक है, ए, दो भाग में बांटते हैं, पेट्रोल इंजन और डीजल इंजन। तो पेट्रोल इंजन और डीजल इंजन में भी को भी दो टाइप में डिवाइड किया गया है। एक होता है 2 स्ट्रोक इंजन, एक होता है 4 stroke engine. 2 stroke engine उसे कहते हैं जो दो बार स्ट्रोक क्या है, सबसे पहले ये जान लेना जरूरी है। तो इंजन जैसे इंटरनल कंबशन इंजन का हम लोग बात कर रहे हैं, तो ये इंटरनल कंबशन इंजन में देखिए एक टीडीसी है और एक बीडीसी है। टीडीसी को कहते हैं टॉप डेड सेंटर और बीडीसी को कहते हैं बॉटम डेड सेंटर। अब ये टीडीसी और बीडीसी क्या है, इस पर हम डिटेल चर्चा करते हैं।
देखिए टीडीसी टॉप डेड सेंटर, ये जो पिस्टन दिख रहा है ना, ये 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 है पिस्टन। तो ये पिस्टन जो सबसे ऊपर तक कहाँ जाएगा, तो टीडीसी तक जाएगा। ये सिलेंडर का मतलब इंटरनल कंबशन इंजन का संरचना है। तो इसमें हम देखते हैं कि टीडीसी, टीडीसी ये है तो पिस्टन ऊपर तक कहाँ जाएगा, तो टीडीसी तक जाएगा। और वीडीसी नीचे कहाँ तक आएगा, मिनिमम वीडीसी तक। इसी को हम लोग स्ट्रोक बोलते हैं। तो मतलब कि वीडीसी से टीडीसी तक जो पिस्टन मूव करती है ना, उसको हम एक स्ट्रोक बोलते हैं। तो 4 स्ट्रोक कहने का मतलब क्या है, जो ये पिस्टन है जो 4 बार ऊपर नीचे करेगी ना तो एक साइकिल बनेगा, जिसमें पूरा दहन का प्रक्रिया, जैसे एयर और फ्यूल का मिक्सर रहेगा ना, फ्यूल के डीजल और पेट्रोल, वो दहन का प्रक्रिया पूरा होगा तो उसको 4 बार में होगा, इसलिए हम इसको 4 स्ट्रोक इंजन बोलते हैं। समझ गए ना, 4 स्ट्रोक इंजन क्या है समझ गए होंगे, जिसमें, जिसमें कि जो पिस्टन है जो ऊपर नीचे टीडीसी से वीडीसी और वीडीसी से टीडीसी 4 बार करेगा, उसी को हम लोग 4 स्ट्रोक बोलते हैं। अगर वही 2 स्ट्रोक रहता है, जो पुराना राजदूतार में सुनते होंगे कि ये 2 स्ट्रोक इंजन रहता है, तो उसमें क्या होता है, पिस्टन 2 बार ही ऊपर से नीचे करती है और एक साइकिल कंप्लीट कर लेती है। जो दहन का प्रक्रिया पूरा होता है ना, उसको हम लोग साइकिल बोलते हैं। तो वो 2 बार में ही पूरा कर लेती थी, इसलिए उसको हम लोग 2 स्ट्रोक इंजन बोलते हैं। और यहाँ पे क्या होता है कि 4 बार में कंप्लीट होता है, तो इसलिए इसको 4 स्ट्रोक इंजन बोलते हैं। चलिए हम लोग इंटरनल कंबशन इंजन को डिटेल में देखते हैं। जैसे ये दिख रहा होगा, ये टीडीसी है और वीडीसी, यानी top dead centre bottom dead centre. और सबसे पहले ये जान लीजिए डीजल इंजन और पेट्रोल इंजन में अगर कोई पूछ देगा जो डीजल इंजन और पेट्रोल इंजन में क्या अंतर है, एक लाइन में आप परिभाषित कीजिए, तो आप सीधा बोल दीजिएगा जी सर डीजल इंजन में इंजेक्टर लगा रहता है और पेट्रोल इंजन में स्पार्क प्लग लगा रहता है। तो वो समझ जाएगा कि जे आप पढ़े हैं, तो आप, आपको नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ देगा। लेकिन अगर आप यहीं फंस जाइएगा तो इसी में और फंसाएगा। लेकिन आप ए, मतलब पूछ दीजिए पेट्रोल और पेट्रोल इंजन और डीजल इंजन में ए, क्या अंतर है, तो आप बता दीजिएगा जे स्पार्क प्लग और फ्यूल इंजेक्टर का। उसके बाद क्या है, इनले ए, उसके बाद इनलेट वाल्व। इनलेट वाल्व का क्या काम है, जो एयर और फ्यूल का मिक्सर रहता है ना पेट्रोल इंजन में, हम अभी पेट्रोल इंजन पे चर्चा करते हैं, तो पेट्रोल इंजन में एयर और फ्यूल मिक्स कौन करता है, कार्बोरेटर करता है। तो इनलेट वाल्व के थ्रू एयर और फ्यूल का मिक्स होके ये जो सिलेंडर के अंदर ये जो खाली स्थान दिख रहे हैं ना, इसमें इन करता है। और उसी तरह एग्जॉस्ट बल्ब क्या है, जब दहन का प्रक्रिया पूरा हो जाता है ना, तो ये जो धुआं बच जाता है वही एग्जॉस्ट बल्ब के थ्रू साइलेंसर के थ्रू बाहर निकलता है। समझ गए ना, इनलेट बल्ब और एग्जॉस्ट बल्ब।
उसके बाद टीडीसी और बीडीसी समझ ही गए हैं। अब स्ट्रोक क्या है तो ये भी हम बता दिए, जो बीडीसी से टीडीसी टीडीसी तक जो पिस्टन मूव करता है उसको एक वन स्ट्रोक कहते हैं। उसके बाद सिलेंडर हेड, जो ऊपर का जो ये जो भाग है ना, इसको सिलेंडर हेड बोलते हैं, और ये पूरा जो संरचना है इसको हम लोग सिलेंडर बोलते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, पिस्टन रिंग। पिस्टन रिंग बहुत ही इम्पोर्टेंट है इंजन के लिए। देखिए इनलेट वाल्व से एयर और फ्यूल का जो मिक्सर है वो कहाँ सिलेंडर के अंदर इन करेगा ना, तो क्या होगा, अगर पिस्टन रिंग नहीं लगा रहेगा तो यहाँ से लीकेज होने लगेगा ना, और नीचे लीकेज हो जाएगा। और जानते हैं कि ये सब तो क्या लुब्रिकेंट रहता है, तो दोनों मिल जाएगा। उसके बाद ये मतलब बहुत सारा लॉसेस आएगा, इस पर हम डिटेल चर्चा करेंगे, लेकिन अभी देखते हैं बेसिक बेसिक कंपोनेंट। तो इसलिए पिस्टन रिंग बहुत ही इंजन के लिए इम्पोर्टेंट होता है, इफिशियंसी वगैरह इसी पे डिपेंड करता है पिस्टन रिंग पे, समझे। उसके बाद क्या होता है, देखिए पिस्टन रिंग देख लिए। और हाँ, आप लोगों का एक क्वेश्चन है जे अगर कोई भी इंजन में अगर पिस्टन रिंग की संख्या बढ़ा दिया जाए तो वो इंजन अच्छा रहेगा या ए, अच्छा इंजन के लिए अच्छा रहेगा या मतलब अच्छा नहीं रहेगा। आप लोग कमेंट में हमें बताइएगा जे पिस्टन रिंग अगर कोई भी इंजन को संख्या बढ़ा दिया जाता है पिस्टन रिंग का तो इंजन के लिए कैसा रहेगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है पिस्टन। पिस्टन तो आप लोग जानते ही है। पिस्टन क्या है, जो मूव करता है टीडीसी से बीडीसी और बीडीसी से टीडीसी, बीडीसी से टीडीसी। चलिए नेक्स्ट देखते हैं कनेक्टिंग रॉड। कनेक्टिंग रॉड क्या है, नाम से ही आप लोगों को पता चलता होगा कि पिस्टन और ये जो क्रैंक शाफ्ट है ना, ये क्रैंक जो दिख रहा है क्रैंक है ये, और यही जो शाफ्ट पे लगा रहता है इसलिए इसको हम लोग क्रैंक शाफ्ट बोलते हैं, समझे। ऐसे ये जो दिख रहा है ये क्रैंक है, समझे, ये ये वाला जो है क्रैंक है और ये शाफ्ट पे लगा रहेगा तो इसको हम लोग क्रैंक शाफ्ट बोलते हैं। तो पिस्ट कनेक्टिंग रिंग क्या करता है, कनेक्टिंग रॉड क्या करता है, कनेक्टिंग रॉड है जो पिस्टन और क्रैंक दोनों को कनेक्ट करता है, इसलिए इसको हम लोग कनेक्टिंग रॉड बोलते हैं। उसके बाद ये क्रैंक केस जो कनेक्टिंग और क्रैंक क्या है, जो 360 डिग्री रोटेट करता है, इसको हम लोग क्रैंक बोलते हैं। और क्रैंक केस जो इसके अंदर जो संरचना रहता है ना, इसको क्रैंक केस बोलते हैं। तो बेसिक बेसिक कंपोनेंट्स समझ गए, ये आप लोग फिर से हम बोल देते हैं, ध्यान रखिएगा। स्पार्क प्लग केवल और केवल पेट्रोल इंजन, और फ्यूल इंजेक्टर केवल और केवल डीजल इंजन।
और इनलेट वाल्व दोनों में रहता है, लेकिन ये ध्यान रखिएगा डीजल इंजन में इनलेट वाल्व से केवल एयर आता है, जो इनलेट वाल्व है वहाँ से केवल एयर, एयर आता है, तब ना एयर फिल्टर उसमें लगा रहता है। और पेट्रोल इंजन में एयर और फ्यूल मिक्स होके आता है, तो ये ध्यान रखिएगा, स्पार्क प्लग और एयर और फ्यूल मिक्स होके आता है और डीजल इंजन में केवल एयर। जब डीजल इंजन का वर्किंग प्रिंसिपल देखेंगे ना तो उसमें आपको हम बताएंगे 4 stroke वर्किंग प्रिंसिपल में जो एयर ही क्यों आता है। और उसके बाद यहाँ पे एक और आपको हम क्वेश्चन देते हैं, उसको कमेंट में आप लोग ज़रूर बताइएगा। ये क्वेश्चन ये है कि जो spark, spark plug petrol engine में लगा रहता है तो वो चिंगारी मारता है तो दहन का प्रक्रिया होता है, लेकिन ये fuel injector petrol, petrol engine में रहता है और स्पार्क प्लग नहीं रहता है तो फ्यूल कैसे जलता है, ये आप लोग हमें कमेंट में नीचे ज़रूर बताइएगा। आ, नहीं तो हम नेक्स्ट वीडियो में इसका, इस पे पूरा डिस्कस करेंगे जे स्पार्क प्लग पेट्रोल इंजन में ही क्यों लगा रहता है और फ्यूल इंजेक्टर डीजल इंजन में क्यों लगा रहता है और डीजल इंजन में स्पार्क प्लग क्यों नहीं लगा रहता है। चलिए देखते हैं। उसके बाद देखिए ये ये बोर्ड जानते हैं ना, डायमीटर, जैसे ये आपको रेक्टेंगल दिख रहा है लेकिन ये सिलेंडर है, ऐसे समझे, ये सिलेंडर होता है। और सिलेंडर ही क्यों होता है, क्योंकि आप लोग देखते होंगे जो मेडिकल में सिरिंज यूज करते हैं तो उसमें क्या करते हैं, जब ये दवा वगैरह अगर सक करते हैं, सक्शन करते हैं तो उसमें क्या अच्छा से ये जो, जो भी दवाई हो वो ए, मतलब ये सिलेंडर के अंदर आता है। तो उसी तरह यहाँ भी है, सिलेंडर के अंदर एयर और फ्यूल का मिक्सर सही से आएगा अगर ये सिलेंडर रहेगा, इसलिए यहाँ पे सिलेंडर का ही यूज होता है, रेक्टेंगल वगैरह का नहीं, तो इसलिए ये सिलेंडर का, सिलेंडर आकार का रहता है। तो बो, बोर, बोर मतलब डायमीटर डी हो गया, और ये स्ट्रोक मतलब इसको हाइट बोल सकते हैं या लेंथ बोल सकते हैं, जो भी आप बोलिए, हाइट ही बोलिए। तो आप लोग बचपन में पढ़े होंगे ये जो हाइट, ये हाइट बोलिए इसको, इसको डायमीटर बोलिए। तो सिलेंडर का वॉल्यूम क्या होता है, सिलेंडर का आयतन टेंथ class से ही पढ़ते आ रहे हैं, उसका सिलेंडर का आयतन होता है four pi by four D square H, cylinder का आयतन होता है। तो इसमें देखिए यहाँ बोर है, बोर को हम लोग डायमीटर बोलते हैं। तो क्या बोर हम क्या चीज़ में रखें, ऐसा यून, यूनिट होता है ना कोई भी चीज़ का, तो क्या होगा सेंटीमीटर में इसको हम रखते हैं। उसके बाद हाइट भी क्या है, सेंटीमीटर में है, लेकिन ये क्या डायमीटर स्क्वायर है, यानी कि सेंटीमीटर स्क्वायर। तो देखिए एक मिनट, छोटा छोटा लिख, क्या है? Pi by four D square H. ये क्या है? सिलेंडर का आयतन है, ये वॉल्यूम ही है ना पूरा सिलेंडर का आयतन। ये हम बता रहे हैं जो सीसी कैसे निकलता है, समझे? ये एच है तो यहाँ क्या होगा? सेंटीमीटर स्क्वायर, क्योंकि डी स्क्वायर है। और उसके बाद ये क्या हो जाएगा? सेंटीमीटर। उसके बाद इसको अगर सेंटीमीटर स्क्वायर और सेंटीमीटर में मल्टीप्लाई कीजिएगा क्या आएगा? सेंटीमीटर क्यूब। क्या है ये? आप लोग सुने होंगे, ये लोग बताइए क्या है सेंटीमीटर क्यूब? कुछ नहीं, जो बचपन से सुनते आ रहे हैं, क्यूबिक सेंटीमीटर यानी कि सीसी, क्यूबिक सेंटीमीटर क्या है? यही है। तो आज आज से आप लोग समझ गए जे सीसी क्या है। सीसी क्या है बताइएगा? सीसी क्यूबिक सेंटीमीटर है, सीसी क्यूबिक सेंटीमीटर है। तो क्यूबिक सेंटीमीटर क्यों बोल, बोलते हैं? क्योंकि सेंटीमीटर का क्यू है, इसलिए इसको हम लोग सेंटीमीटर क्यूबिक सेंटीमीटर बोलते हैं। तो पता नहीं बचपन से आप लोग सुनते आ रहे हैं इतना सीसी का बाइक, इतना सीसी का क्या है वो, तो इसका जो आयतन रहेगा ना उसी को हम लोग सीसी बोलते हैं। और एक बात और ध्यान दीजिएगा, ये टीडीसी और इसके जो बल्ब इनलेट बल्ब है उसमें थोड़ा क्लियर डिस्टेंस दिख रहा होगा। ये डिस्टेंस कुछ नहीं है, क्लियरेंस डिस्टेंस है। ये क्लियरेंस डिस्टेंस क्यों दिया जाता है? क्योंकि एयर और फ्यूल जब क्या होगा, कंप्रेसर का प्रक्रिया होगा, चार प्रक्रिया होता है, तो क्या होगा इसमें कंप्रेस करेगा तो ऊपर जाएगा, तो यहाँ पे कुछ जगह रहना चाहिए ना, तब ना बर्न होगा। इसलिए तो बोलता है जे पिस्टन कहाँ मैक्सिमम टीडीसी तक ही जाएगा, और यहाँ पे कुछ जो जगह रहेगा उसके कारण यहाँ पे चिंगारी मारेगा फिर बर्न होगा। समझ रहे हैं ना जो हम ये बोल रहे हैं। उसके बाद क्या होगा, तो ये क्लियरेंस है, ये कुछ नहीं है, क्लियरेंस है। देखते हैं तो, और उसके बाद हम लोग देखते हैं कि जे सिलेंडर कैसा दिखता है और पिस्टन कनेक्टिंग रॉड कैसा दिखता है प्रैक्टिकल व्यू में, और ये क्रैंक शाफ्ट कैसा दिखता है सब। चलिए नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं। देखिए ये है आपका पिस्टन, ये जो दिख रहा है ये पिस्टन, और ये क्या है, ये कनेक्टिंग रॉड, समझ गए ना, ये क्या है पिस्टन। और ये देखिए ये, और ये जो दिख रहा है ये ये पिस्टन रिंग रहता है, इसमें तीन रिंग बैठाया गया है, वन टू थ्री, तीन रिंग है, समझे। तो ये आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा जो पिस्टन में अगर रिंग हम बढ़ाएंगे तो इंजन के लिए सही रहेगा या कैसा रहेगा। और उसके बाद ये क्या है, कनेक्टिंग रॉड, ये ये देखिए ये कनेक्टिंग रॉड है, और ये क्रैंक शाफ्ट है।
क्रैंक है ये जो ब्लैक वाला दिख रहा है क्रैंक, और ये शाफ्ट में ये जो लगा हुआ है इसी को हम क्रैंक शाफ्ट बोलते हैं। चलिए ये समझ गए, पिस्टन, कनेक्टिंग रॉड और क्रैंक शाफ्ट। एकदम प्रैक्टिकल व्यू में खून में घुस जाना चाहिए ये बात। पिस्टन, उसके बाद कनेक्टिंग रॉड, और ये सिक्स सिलेंडर का है, जो वी टाइप का जो सिक्स सिलेंडर देख रहे हैं ये वी टाइप का है, one two three four five six, तो वी टाइप का सिक्स सिलेंडर का है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। और स्पार्क प्लग, तो ये हम लोग जब 4stroke इंजन के वर्किंग कंडीशन देखेंगे ना, तो उसमें हम लोग स्पार्क प्लग पे विशेष चर्चा करेंगे, जो ये गैप क्यों छोड़ा जाता है, ये, ये जो गैप दिख रहा है, ये यहाँ से यहाँ, ये गैप क्यों छोड़ा जाता है, ये गैप ही है जो चिंगारी उत्पन्न करता है, समझे। ये हम जब स्पार्क प्लग वर्किंग कंडीशन देखेंगे 4stroke के बारे में, तो उसमें हम लोग विशेष में चर्चा करेंगे। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट यही स्पार्क प्लग है, इनलेट वाल्व है जो ये दिख रहा है, ये इन, इनलेट वाल्व है, वाल्व स्प्रिंग, जो वाल्व स्प्रिंग लगा रहता है, एक इनलेट वाल्व है और एक एग्जॉस्ट वाल्व है, और उसके बाद ऊपर कैम शाफ्ट जो वाल्व को कंट्रोल करता है, ये जो है ना कंट्रोल करता है इनलेट, एग्जॉस्ट, स्पार्क प्लग। अगर यही क्या डीजल इंजन रहता तो यहाँ फ्यूल इंजेक्टर लगा रहता। अभी तो पेट्रोल इंजन में भी इंजेक्शन नाम से अभी नया नया जो B S six model bike वगैरह आया है, उसमें भी बहुत तरह के मॉडिफाई किया गया। चलिए उस पर डिस्कस में बाद में चर्चा करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट वीडियो आएगा उसमें हम वर्किंग वर्किंग प्रिंसिपल देखेंगे 4stroke के बारे में। ये सब देखिए सिलेंडर प्रैक्टिकल व्यू में देखिए, ये क्या, ये पिस्टन है, कनेक्टिंग रॉड है और ये क्रैंक है। जब वर्किंग प्रिंसिपल चर्चा करेंगे ना तो इस पे आएंगे हम, विशेष में चर्चा करेंगे, नेक्स्ट वीडियो में वो करेंगे। चलिए ये देखिए कनेक्टिंग रॉड और पिस्टन। देखिए Bihar Police Driver का अगर आप इंटरव्यू का मौखिक परीक्षा का आप सही से तैयारी करना चाहते हैं तो हमारे इस नंबर पे आप मैसेज कीजिए, व्हाट्सएप पे मैसेज कीजिएगा, हम आपको पीडीएफ सेंड करेंगे, समझे। SHASHI KUMAR के नाम से ये व्हाट्सएप चलता होगा, तो इस पे आप मैसेज कीजिएगा ना तो हम आपको पीडीएफ सेंड करेंगे। और अभी तक बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो हमारा पीडीएफ ले चुके हैं और वो बहुत खुश है, क्योंकि पीडीएफ में जो 40 नंबर का जो इंटरव्यू का पूरा मटेरियल है, तो आप भी अगर लेना चाहते हैं तो हमसे संपर्क कर सकते हैं इसी नंबर पे, समझे, जो नंबर दिख रहा है इस पे। चलिए धन्यवाद।